दोस्तों आज है हमारे पास Vivo T2X 5G and Samsung Galaxy F14 5G और आज की इस वीडियो में हम करेंगे इन दोनों फ़ोन के बीच एक Speed Test Comparison. दोनों फ़ोन का price आपको लगभग सिमिलर देखने को मिलता है, तो देखते हैं कि इस price रेंज में आपको कौन सा फ़ोन Speed परफॉर्मेंस में फास्ट देखने को मिलता है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दोनों फ़ोन के स्पेसिफिकेशन से। अगर बात करें Vivo T2X की, तो दोस्तों इसमें आपको Dimensity 6020 octa-core CPU मिलता है। Mali-G57 यहाँ पर आपको GPU मिल जाता है। यह फ़ोन Android 13 के साथ FunTouch OS 13 पर रन करता है। इसमें आपको 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है। यह फ़ोन हमारे पास 6 GB RAM and 128 GB storage वाला है। इसका price आपको 14,000 रुपये मार्केट में देखने को मिल जाएगा। अब वहीं बात करें सैमसंग galaxy F14 5G की, तो दोस्तों इसमें आपको Exynos 1330 octa core CPU मिलता है। यहाँ पर आपको Mali-G68 GPU मिल जाता है। यह फ़ोन Android 13 के साथ One UI 5.1 पर रन करता है। इसमें आपको 6000 mAh की बैटरी मिलती है। अगर स्टोरेज की बात की जाए तो यह फ़ोन भी हमारे पास 4 GB RAM and 128 GB storage वाला है। प्राइसिंग की अगर बात की जाए तो यह भी फ़ोन लगभग आपको 13,000 के आसपास देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ये थे दोनों फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस जो कि हमने आपको बता दिए हैं। और अब हम करेंगे इन दोनों फ़ोन के बीच एक रीबूट test और देखते हैं कौन सा फ़ोन पहले रीस्टार्ट होता है। दोस्तों अगर दोनों फ़ोन के रीबूट test की बात की जाए तो यहाँ पर आपको रीबूट test में Vivo T2X थोड़ा सा फास्ट देखने को मिलता है as compare to Galaxy F14 5G। अब हम करते हैं दोनों फ़ोन के बीच main test speed test comparison और देखते हैं किस फ़ोन की Speed परफॉर्मेंस हमको फास्ट देखने को मिलती है।
दोस्तों अगर बात करें दोनों फ़ोन की Speed Test की तो दोस्तों यहाँ पर Speed परफॉर्मेंस में आपको Galaxy F14 5G थोड़ा सा फास्ट देखने को मिलता है as compare to Vivo T2X, क्योंकि दोस्तों F14 5G में जो आपको हार्डवेयर मिलता है वह 5 नैनोमीटर पर वर्क करता है, वहीं 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पर यह रन करता है। वहीं Vivo T2X में जो आपको हार्डवेयर मिलता है वह 7 नैनोमीटर पर वर्क करता है और इसकी कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पर रन करती है। तो यहाँ पर आपको हार्डवेयर के अकॉर्डिंग F14 5G fast देखने को मिलता है। दोस्तों अब हम करेंगे दोनों फ़ोन का रैम मैनेजमेंट test और देखते हैं किस फ़ोन का रैम मैनेजमेंट ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। दोस्तों अगर दोनों फ़ोन के रैम मैनेजमेंट की बात की जाए तो यहाँ पर आपको Vivo T2X का रैम मैनेजमेंट ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है as compare to Galaxy F14 5G, क्योंकि इसके बैकग्राउंड पर सारे ऐप्स बने हुए हैं और सारे ऐप्स इजीली री ओपन भी हो रहे हैं। तो दोस्तों बस यही था आज के इस Speed Test Comparison की वीडियो में। दोस्तों यदि आप Speed परफॉर्मेंस के मामले में इन दोनों फ़ोन में से कोई फ़ोन लेना चाहते हैं तब आप Galaxy F14 5G को ले सकते हैं। यदि आप मोर रैम चाहते हैं तब आप Vivo T2X को ले सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।